हेलो मेरे प्यारे बच्चों, welcome back to our YouTube channel motion biology. तो बच्चों आज फिर एक मस्त और झक्कास Topic सीखेंगे। बहुत ही छोटी Topic है लेकिन बहुत ज्यादा क्या है, इंपॉर्टेंट है, है ना। तो हमें पूरा विश्वास होगा कि आप सभी लोग पिछली क्लास तो जरूर देखे होंगे, और देखे नहीं है तो पहले जाइए देखिए, हाँ, और क्वेश्चन का जवाब दिया करिए जो भी क्वेश्चन पूछा जाता है। तो बच्चों स्टार्ट करें हम आज की Topic जो कि बहुत ही इंपॉर्टेंट है, बोर्ड एग्जाम के लिए तो है ही, लेकिन आपके कंपटीशन एग्जाम के लिए भी है। और ये जो Topic है आपके एनसीईआरटी में बहुत अजीब तरीके से दिया है, बट हम उसको बहुत अच्छे तरीके से समझाएंगे। तो चलिए बिना देरी किए हुए स्टार्ट करते अपनी Topic. और हाँ, सबसे पहले आपसे रिक्वेस्ट होगी अपनी प्यारी सी बुक अपने सामने रख लीजिए। और बुक क्यों रखना है बताएंगे, और अंडरलाइन भी करना पड़ेगा, और नहीं रखे हैं तो जाइए उठाइए और लेकर आइए जल्दी से। तो स्टार्ट करें वीडियो। और आज की जो हेडिंग है, इंपॉर्टेंट सी हेडिंग बोलेंगे इसको। हेडिंग क्या है? अंतरण RNA, जिसको, जिसका दूसरा नाम है t RNA और इसका तीसरा नाम भी है घुलनशील RNA. अंतरण RNA की इंग्लिश है Adapter RNA, t RNA तो है ही, मतलब t RNA मतलब ट्रांसफर RNA, और घुलनशील RNA मतलब Soluble RNA, ठीक है, यानी कि जो घुला होता है। तो ये तीन हेडिंग एग्जाम में कोई एक करके आपसे पूछ सकता है, और हम ये जानते हैं कि आपसे मिस नहीं होगा क्योंकि हम बता चुके हैं, है ना। दो t RNA के कितने नाम, दो और नाम है। एक तो t RNA है ही, क्या नाम है उसका, मतलब पूरा नाम क्या है, ट्रांसफर RNA. फिर दूसरा अंतरण RNA यानी Adapter RNA, किसी को लेकर आएगा अपने साथ, किसको लेकर आएगा बताइए, अमाइनो एसिड को लेकर आता है ना। और उसके बाद Soluble RNA यानी घुलनशील RNA, यानी तीन नाम से जानते हैं इसको। तो स्टार्ट करें हम ये Topic पूरी, एक एक कॉन्सेप्ट समझाएंगे। उससे पहले आपके बोर्ड पर एक फिगर है जो कि मजेदार आपको अच्छा सा दिखाई भी दे रहा होगा, और इसमें जो कुछ लिखा है आपको शायद वो ना दिखाई दे, इसकी कोई जरूरत नहीं है बच्चों, जिसकी जरूरत है उसको हम बताएंगे कि ये चीज आपको याद होनी चाहिए, ठीक है। तो सबसे पहले हम बात करेंगे कि t RNA की खोज, है ना। t RNA की खोज हम यहां पर लिख देते हैं साइंटिस्ट के नाम। तो t RNA की खोज का जो सबसे बड़ा श्रेय है, मतलब t RNA की संरचना का कह सकते हैं खोज का सबसे बड़ा श्रेय है, वो है किसका, रॉबर्ट होले। इसको सबसे पहले मतलब खोजने के बारे में बात करेंगे तो क्रिक है, ठीक है, क्रिक, व्हाट जो वाटसन क्रिक है ना, वाटसन, वाटसन क्रिक में आप लोग जानते हैं ना, जो क्रिक थे वो मतलब t RNA की खोज में उनका बहुत बड़ा श्रेय है। खोजने में तो उनका श्रेय है, लेकिन इसकी संरचना को प्रस्तुत करने के लिए जो साइंटिस्ट थे वो कौन-कौन से हैं, रॉबर्ट होले हैं, दूसरे नंबर पे हैं कौन से, नीरेनबर्ग हैं, नीरेनबर्ग, और तीसरे साइंटिस्ट का नाम है हरगोविंद खुराना, ठीक है, क्या नाम है, हरगोविंद खुराना।
तो बच्चों ये तीन साइंटिस्टों ने यानी ये तीन वैज्ञानिकों ने अंतरण RNA यानी t RNA या फिर इसको Soluble RNA कहते हैं, इसकी संरचना को प्रस्तुत किया था। और ये जो संरचना प्रस्तुत किया गया था वो कौन सी संरचना थी? टू डी संरचना थी। यानी इन्होंने जो संरचना प्रस्तुत किया था वो संरचना कौन सी थी? टू डी, ठीक है, यानी त्रिविम नहीं थी, द्वितीयक संरचना थी, यानी कि टू डी संरचना थी। और कौन कौन साइंटिस्ट, जिसमें मेन नाम मैक्सिमम आता है रॉबर्ट होले का, कहीं कहीं बुक पर बुक में रॉबर्ट होली भी लिखा है, तो आपको कंफ्यूजन नहीं रखना है। रॉबर्ट होले को कहीं बुक में प्रोनाउंसिएट करता है रॉबर्ट होले और कहीं पर रॉबर्ट होली। तो ये तीन साइंटिस्टों ने t RNA का टू डी स्ट्रक्चर दिया था। खोज का श्रेय जाता है क्रिक को, और ये संरचना के प्रस्तुत मतलब ये संरचना को प्रस्तुत करने वाले वैज्ञानिक थे बच्चों। बच्चों सबसे इंपॉर्टेंट है कि इसके नाम ये कैसे पढ़ चुके, मतलब अंतरण RNA, t RNA या फिर Soluble RNA. तो बच्चों अंतरण RNA यानी Adapter RNA, that means कि ये अमाइनो एसिड को अपने पास मतलब कैरी करता है, और t RNA मतलब एक स्थान से दूसरे स्थान तक ले जाने का काम होता है इसका। और उसके बाद घुलनशील RNA मतलब Soluble RNA. तो बच्चों तीन RNA होते हैं, सबको पता है ना, तीन RNA होते हैं सबको पता है। और उस तीन RNA में जो t RNA होता है बच्चों वो सबसे छोटा RNA होता है, है ना, स्मॉल RNA के नाम से भी जानते हैं इसको, या Soluble RNA के नाम से भी जानते हैं, ठीक है। ये सबसे छोटा RNA होता है और ये सेल साइटोप्लाज्म में, साइटोप्लाज्म में ये क्या होता है, घुला होता है, ठीक है। सबसे स्मॉल RNA होता है, है ना, स्मॉल RNA होता है, इसलिए इसको बच्चों क्या कहा जाता है, घुलनशील RNA यानी Soluble RNA के नाम से जाना जाता है, ठीक है, क्योंकि ये साइटोप्लाज्म में होता है। इसका जो अणुभार हम अगर बता दें तो वो कितना होता है, पच्चीस हजार से पच्चीस हजार से तीस हजार, ठीक है, पच्चीस हजार से तीस हजार डाल्टन इसका अणुभार होता है। और ये तीनों RNA का कितना परसेंट होता है बच्चों, ये तीनों RNA का लगभग पंद्रह से पंद्रह से अठारह परसेंट भाग अकेले ही लेता है, मतलब पंद्रह से अठारह परसेंट। कौन सा RNA, t RNA की बात कर रहे थे, किस RNA की, t RNA की बच्चों। अब उसमें सबका बता देते हैं आपको कौन कौन कितना कवर करता है। तो जो सबसे मतलब सबसे ज्यादा जो RNA होता है वो आर RNA होता है बच्चों, यानी कि हमारे सेल में सबसे ज्यादा RNA कौन सा होता है, आर RNA होता है सबसे ज्यादा, ठीक है। दूसरे नंबर पे t RNA होता है। ये इसकी मात्रा कितनी होती है, लगभग पचहत्तर से अस्सी परसेंट होती है बच्चों।
75 से 80 परसेंट, यानी कि कुल RNA का 75 से 80 परसेंट भाग आरआरएनए का होता है और कुल भाग, कुल RNA का 15 से 18 परसेंट भाग t RNA का होता है। सबसे कम हमारा कौन सा RNA होता है? यम RNA होता है बच्चों। ये केवल और केवल 5 परसेंट भाग को कवर करता है और ये सबसे लंबा RNA भी होता है, यानी सबसे बड़ा RNA इसको बोल सकते हैं हम लोग, ठीक है। ये सबसे लॉन्गेस्ट RNA भी होता है, इसका अणुभार सबसे ज्यादा होता है, यानी सबसे बड़ा RNA इसको बोल सकते हैं, यानी बिग RNA के नाम से, मतलब बिग RNA इसको बोला जा सकता है, क्योंकि ये इसका जो अणुभार होता है वो सबसे ज्यादा होता है, लगभग पचास हजार से दो लाख सॉरी बीस लाख डाल्टन अणुभार होता है किसका? एम RNA का। और आरआरएनए मिडल साइज का होता है क्योंकि इसका पैंतीस हजार से लगभग ए दस लाख के आसपास इसका अणुभार होता है। और जो t RNA होता है पच्चीस हजार से तीस हजार इसका डाल तीस हजार डाल्टन अणुभार होता है। तो ये इंपॉर्टेंट है बच्चों, सबसे इंपॉर्टेंट है एनसीईआरटी में सारे डेटा नहीं लिखे हुए हैं, है ना। हम इसको हमने आपको डिकोड कर दिया सारे डेटा को जो कि आउट ऑफ एनसीईआरटी हैं और आपके बोर्ड एग्जाम में तो इंपॉर्टेंट है ही बच्चों, इससे कहीं ज्यादा इंपॉर्टेंट है कहां पर, आपके कंपटीशन एग्जाम के लिए। तो फिर से एक बार रिवाइज कर देते हैं इस Topic को पूरी तरीके से, है ना, फोकस रखिएगा। हमने क्या बोला, रॉबर्ट होले, नीरनबर्ग और यच मतलब हरगोविंद खुराना ने अंतरण RNA यानी t RNA का जो है टू डी स्ट्रक्चर प्रस्तुत किया। और वो टू डी स्ट्रक्चर का नाम क्या था बच्चों, सबसे बड़ी बात तो ये तो बताना ही भूल गए हम, क्या नाम है इसका, क्लोवर लीफ, है ना, यानी कि घास के ती पतिया आकार का, ठीक है, क्लोवर लीफ मॉडल प्रस्तुत किया था टू डी स्ट्रक्चर में, क्लोवर लीफ यानी घास के ती पतिया आकार का। आप देखेंगे एक घास आपको देखने को मिल सकती है इस तरीके की, इस तरीके की आपको घास जो कि ती पतिया बोला जाता है इसको, इस तरीके की आपको देखने को मिल सकती है, ठीक है, इस तरीके की घास आपको देखने को मिल सकती है, ठीक, ऐसा कुछ। तो ये क्लोवर लीफ मॉडल प्रस्तुत किया, यानी कि घास के ती पतिया आकार का जो संरचना प्रस्तुत करने वाले वैज्ञानिक थे कौन कौन से, रॉबर्ट होले, नीरेनबर्ग और एच एन खुराना। वो टू डी स्ट्रक्चर दिया और इन तीनों साइंटिस्टों ने कहा कि जो t RNA का जो स्ट्रक्चर होता है, जो संरचना होता है बच्चों, वो किस आकार का होता है, घास के ती पतिया आकार का होता है, यानी क्लोवर लीफ मतलब जिसको बोलते हैं उस आकार का होता है। और इसलिए इस मतलब संरचना को क्लोवर लीफ मॉडल भी बोला जाता है। टी टी जो ये संरचना है t RNA की, इसको क्लोवर लीफ मॉडल भी बोला जाता है, ठीक है। उसके बाद बच्चों कुछ साइंटिस्ट मतलब आज के डेट में कहा जाता है कि जो t RNA का मतलब जो t RNA का जो संरचना है उल्टे यल आकार का है। It is a very important for your competition exam and maximum time asked your NEET exam. उल्टे यल आकार का, ठीक है, क्या हमने बोला, उल्टे यल आकार का, उल्टे यल आकार का, ठीक है।
अब ध्यान से देखिएगा, ध्यान से देखिएगा बच्चों, बहुत इंपॉर्टेंट है, बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है जो ये Topic लिखी गई है। एनसीईआरटी में तो है ही नहीं, लेकिन आपके बोर्ड के लिए तो है ही इंपॉर्टेंट, लेकिन आपके कंपटीशन के लिए उससे कहीं ज्यादा इंपॉर्टेंट है। डेटा बहुत इंपॉर्टेंट है। फिर से एक बार हम रिवाइज करते हैं, ध्यान से फोकस रखिएगा। अभी तो हम t RNA के बारे में कुछ पढ़े ही नहीं, इसमें बहुत सारी ऐसी चीजें हैं जो आपको याद करनी पड़ेगी, ठीक है। आप देखेंगे यहां पर रॉबर्ट होले, नीरेनबर्ग, एच एन एच खुराना यानी कि हरगोविंद खुराना ने t RNA का टू डी स्ट्रक्चर दिया, यानी इन तीनों साइंटिस्टों के अनुसार जो t RNA होता है वो क्लोवर लीफ की तरह होता है, मतलब घास के तीन पत्ती आकार का, यानी एक घास होती है तीन पत्ती जैसी होती है उसकी, उस आकार की इसकी संरचना होती है। किसने बताया? ये तीनों साइंटिस्टों ने बताया इसके बारे में, ठीक है बच्चों। और उसके बाद आज के डेट में इसके आकार की बात करें तो आज के डेट में इसका आकार उल्टे यल आकार का माना जाता है, मतलब साइंटिस्ट कहते हैं कि टी आकार यानी जो t RNA यानी अंतरण RNA जो होता है वो उल्टे यल आकार का है, ठीक है, समझ गए इतनी बात है ना, ये तो नहीं भूलेंगे आप लोग। और सबसे बड़ी बात है कि जो t RNA होता है बच्चों वो साइटोप्लाज्म यानी कोशिका द्रव्य में देखने को मिलता है हमको, और ये सबसे स्मॉल RNA होता है, मतलब सबसे छोटा RNA होता है, क्योंकि t RNA का जो अणुभार होता है वो 25,000 से 30,000 डाल्टन होता है, इसलिए सबसे छोटा होता है। और ये कुल RNA का 15 से 18% भाग को कवर करता है, यानी कुल RNA का 15 से 18% है, लेकिन अणुभार छोटा होने की वजह से सबसे छोटा RNA है, और सबसे छोटा है इसलिए इसे घुलनशील RNA भी कहते हैं, क्योंकि ये साइटोप्लाज्म में घुला हुआ होता है। और उसके बाद जो आर RNA है इसका भी हमने बताया कि कुल RNA का 75 से 80% भाग को ये कवर करता है, और इसका अणुभार मिडल होता है, मतलब कि इसका अणुभार जो होता है वो लगभग ऐसा मानते हैं कि इसका अणुभार जो होता है वो 35,000 से 10 लाख डाल्टन होता है। और यम RNA की बात करें तो सब कुल RNA में से सबसे कम RNA यानी सबसे आ, संख्या में सबसे कम RNA कितना यम RNA का होता है, यानी 5% होता है, और लेकिन इसका अणुभार सबसे ज्यादा होता है। तो अगर आपसे क्वेश्चन पूछे कि तीनों RNA में सबसे छोटा RNA कौन सा है, तो सबसे छोटा RNA t RNA है। सबसे बड़ा RNA कौन सा है, तो सबसे बड़ा RNA कौन सा है, यम RNA. बच्चों फिर से अगेन रिवाइज करते हैं, हमने क्या बोला, ध्यान से सुनिएगा फोकस करके। हमने क्या बोला कि सबसे छोटा RNA, तीनों RNA में सबसे छोटा RNA कौन सा है, t RNA है। सबसे बड़ा RNA कौन सा है, यम RNA है। कुल RNA में सबसे ज्यादा, अब हम बड़ा और छोटा की बात नहीं कर रहे, सबसे ज्यादा की बात कर रहे हैं, तो सबसे ज्यादा पाया जाने वाला RNA कौन सा है, बताइए कौन सा है, आर RNA सबसे ज्यादा होता है, ठीक है, ये सबसे ज्यादा होता है साइटोप्लाज्म, मतलब हमारे कोशिका में सबसे ज्यादा होता है। सबसे कम कौन होता है, यम RNA होता है। मिडल में कौन आ जाएगा, t RNA. तो ये डेटा बहुत इंपॉर्टेंट है, आप इसको नोट डाउन कर लीजिए अपने नोट में और इसको बार बार रिवाइज करते रहिए बच्चों, इसके आकार के बारे में और ये पूरे मतलब जो कुछ भी हमने बताया इसके बारे में, ठीक है।
अब बात करते हैं कि जो t RNA होता है इसके आकार की और इसमें जो आकार में जो कुछ भी हमने लिखा है इसका काम क्या है बच्चों, ठीक है। फोकस रखिएगा और ध्यान से हर एक Topic को समझने की कोशिश करिएगा, बहुत ही बहुत ही ज्यादा इजी वे में समझाएंगे बच्चों, ध्यान से देखिए। अंतरण RNA, t RNA या घुलनशील RNA, जिसका हमने फिगर बनाया है, और वो फिगर कौन सा है, यानी जो इन तीनों साइंटिस्टों ने दिया था उस संरचना को हमने बनाया है, मतलब क्लोवर लीफ मॉडल को हमने बनाया है, और इसके बारे में हम समझेंगे, देखेंगे यहाँ ध्यान से। यहाँ पर t RNA है और आपको पता है कि जो RNA होता है वो सिंगल स्टैंडर्ड होता है, है ना। सिंगल स्टैंड मतलब एक श्रृंखला होती है RNA में। फाइव प्राइम यहाँ है और थ्री प्राइम यहाँ पर है, ठीक है बच्चों, ध्यान से देखिएगा। फाइव प्राइम ये है और थ्री प्राइम ये है, और आप देखेंगे कि ये इस तरीके से मतलब क्वाइल्ड हुआ है और डबल स्टैंडर्ड की तरह दिखाई दे रहा है, मतलब दो स्टैंडर्ड दिखाई दे रहे हैं। तो एक क्वेश्चन आपके कंपटीशन एग्जाम में ये भी पूछ सकता है क्या कि कौन सा RNA डबल स्टैंडर्ड हो जाता है या होता है। तो आपको याद रखना है t RNA होता है बच्चों, क्योंकि ये होता तो नहीं है, होता तो सिंगल स्टैंडर्ड। देखिए फाइव प्राइम है और थ्री प्राइम, भाई इस चेन को फैलाएंगे तो एक ही इसमें से चेन निकलेगी, लेकिन ये घूम जाने की वजह से, यानी साइटोप्लाज्म में घूमा हुआ होता है, इसलिए बॉन्ड बनता हुआ दिखाई देता है, बॉन्ड बन भी जाता है इसमें, इसलिए डबल स्टैंडर्ड हो जाता है। रियलिटी में सिंगल स्टैंडर्ड RNA ही है बच्चों, ठीक है, समझ गए इतनी बात को। तो यहां पर देखेंगे फाइव प्राइम, उसके बाद इसमें कुछ लूप आपको दिखाई देंगे, मतलब कि जहां जहां पर घूमा है, जहां जहां पे ये घूमा है वहां वहां पर एक लूप बन गया है। जैसे यहां पर, यहां पर लिखा है डीएचयू लूप, क्योंकि इस लूप को बोलते हैं बच्चों, बच्चों डाईहाइड्रोयूरेडिन लूप, ठीक है, डीएचयू लूप इसको शॉर्ट फॉर्म में बोला जाता है, ठीक है। इसका दूसरा नाम क्या है, डाईहाइड्रोयूरेडिन लूप, ठीक है। ये का, इस लूप का काम क्या है बच्चों, इस लूप का काम बता दें, ये एंजाइम को जोड़ता है, और वो एंजाइम कौन सा है, वो एंजाइम है क्या, इसका, उसका नाम हम लिख देते हैं क्या, अमीनो एसिल सिंथेटेज, ठीक है बच्चों। यहां पर हम उसका नाम भी लिख देते हैं, क्या नाम है इसका, अमीनो एसिल सिंथेटेज, सिंथेटेज, सिंथेटेज। चलिए देखें, डीएचयू लूप का, यानी कि जब ये आ, जो t RNA है जब ये घूमता है तो लूप बन जाता है। लूप जब बनता है तो उस आ, तीन लूप, यहां तीन चार लूप दिखाई दे रहे होंगे, एक लूप यहां पर है, एक नीचे है, एक यहां पर छोटा सा है और एक यहां है, ठीक है। तो ये जो लूप बनते हैं उनका नाम दिया गया है, इसका नाम है डीएचयू लूप, ठीक है, डीएचयू यानी जिसका पूरा नाम है यूरिडीन लूप। इसका काम क्या है कि ये अमाइनो अपने साथ जो है ये अमीनो एसिड सिंथेटेज एक एंजाइम होता है, इसको जोड़ने का काम करता है बच्चों। ये एंजाइम का काम क्या है? ये एंजाइम का काम है अमीनो एसिड को जोड़ने में मदद करना। किसको जोड़ने में? अमीनो एसिड को जोड़ने में मदद करना। फिर से एक बार रिवाइज करते हैं बच्चों, डीएचई लूप का काम क्या है? ये अमीनो एसिड सिंथेटेज एंजाइम को अपने साथ जोड़ता है और इस एंजाइम का काम, इस एंजाइम का काम पर्टिकुलर क्या है? अमीनो एसिड को जोड़ने का काम, ठीक है, अमीनो एसिड को जोड़ने का काम किया जाता है बच्चों इससे, ठीक है। ये मदद करता है ये एंजाइम अमीनो एसिड को जोड़ने से। कहां जोड़ता है, क्यों जोड़ता है, इसके बारे में बात करते हैं। अब ये नीचे का जो लूप दिखाई दे रहा है, इस नीचे के लूप को बोलते हैं एंटीकोडॉन लूप बच्चों। ये एंटीकोडॉन लूप, ठीक है, इसका काम क्या है? एमआरएनए पर लिखे हुए कोड को पढ़ना। ये एमआरएनए से जुड़ा होता है डायरेक्टली जाकर, तो ये एमआरएनए के कोड को पढ़ने का काम करता है, मतलब कोड से जुड़ने का काम करता है, इसलिए इसको बोलते हैं एंटीकोडॉन लूप। इंपॉर्टेंट है, ध्यान से सुनिएगा, आपसे एग्जाम में, कंपटीशन एग्जाम पूछा जाता है कौन सा लूप एमआरएनए से जुड़ता है, तो याद रखिएगा एंटीकोडॉन लूप एमआरएनए से जुड़ता है। कौन सा? एंटीकोडॉन लूप, ठीक है। उसके बाद एक लूप आपको यहां पर देखिएगा, यहां पर लिखा है वेरिएबल लूप, यहां पर छोटा सा लूप दिखाई दे रहा है, तो इस लूप का कोई काम नहीं होता, वेरिएबल लूप का कोई भी काम नहीं होता। और उसके बाद एक लूप यहां पर टी साई सी लूप लिखा होगा, यहां पर देख सकते हैं टी साई सी लूप, यानी इस साइड जो लूप है तीसरे प्राइम के साइड, ये पांचवें प्राइम यानी पांचवें साइड कौन सा था, डीएचयू लूप था, और तीसरे वाले प्राइम के साइड कौन सा है, टी साई सी लूप। इसका काम क्या है बच्चों? इसका काम है राइबोसोम से अटैच्ड होना, ठीक है। किससे अटैच्ड होना? राइबोसोम से। ये किससे जुड़ता है? राइबोसोम से जुड़ता है बच्चों, ठीक है, यानी राइबोसोम से जुड़ने में मदद करता है कौन सा loop? T psi C loop. Enzyme को कौन अपने साथ जोड़ता है? डीएचयू लूप। और एमआरएनए से कौन जुड़ता है? एंटीकोडॉन लूप, ठीक है। और वेरिएबल लूप का कोई काम नहीं। तो चार रूल, चार लूप में एक लूप का कोई काम नहीं है, तीन लूप का अलग अलग काम है, एक राइबोसोम को जोड़ रहा है, एक एंजाइम को जोड़ रहा है और एक एमआरएनए से जोड़ता है। अब बच्चों बात कर लेते हैं सबसे इंपॉर्टेंट आर्म की, ठीक है। यहां पर देखिए एक्सेप्टर आर्म, यानी इस वाले यानी तीसरे वाले प्राइम पर एक जो भुजा होती है उसको बोलते हैं बच्चों एक्सेप्टर आर्म, क्योंकि यहां पर एक OH समूह भी है, याद रखिएगा तीसरे वाले प्राइम पर OH समूह है। अगेन रिवाइज बच्चों, एक चीज याद रखिए, सबसे पहले जिस पॉइंट को हम कई बार दोहराते हैं, जिस पॉइंट को हम बोलते हैं कि ये इंपॉर्टेंट है, तो ये जान लीजिए कि कई बार नीट एग्जाम का क्वेश्चन बना है, ऐसे ही नहीं बोलते हैं, ठीक है। आप पिछले 10 साल का नीट एग्जाम का क्वेश्चन सॉल्व कर लीजिए और आपको लगेगा कि सर जो बताते हैं वो रियल में एग्जाम का क्वेश्चन बना है। और कम से कम जो हम आज पढ़ा रहे हैं बच्चों इस चार्ट में, जो भी हम आपको बताएं, ये कम से कम यहां से 10 से 15 क्वेश्चन हर एक एग्जाम में, मतलब जो आपके नीट एग्जाम है उसमें पूछे गए हैं, ठीक है। हर साल नहीं कह रहे हैं हम, मतलब कई बार पूछे गए हैं और लगभग दसों क्वेश्चन यहां से पूछे जा चुके हैं। तो मेरी बातों को ध्यान से और सीरियस वे में लिया करिए। वे बच्चे लें जरूर जो कि कंपटीशन एग्जाम यानी कि नीट एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं, ठीक है। अब ध्यान से देखिए, सबको लेना है, है ना, सीरियस में, लेकिन वो बच्चे ज्यादा सीरियस लें जो कि पर्सनली उनका एम है, उनका लक्ष्य है कि अपने जीवन में एक ऐसे मुकाम पर हम पहुंचे जहां पर लोग हमको जाने, हम लोगों की सहायता कर सकें और उनको देख के और भी आपके जो पीछे जो आपके दोस्त हैं, आपके भाई बहन हैं, आपको देख के उनको इंस्पिरेशन हो, वो भी पढ़ना सीख ले, ठीक है। एक चीज याद रखिए बच्चों, क्योंकि आप, आप ऐसे इस समय आप इस स्टेज पर पहुंच गए हैं कि आपके पीछे आपको देख के बहुत लोग आ रहे हैं। आप उनके इंस्पिरेशन बनिए, आप उनके लिए एक, एक समझ सकते हैं कि आप उनके लिए एक ऐसा एग्जाम्पल बनिए जो कि वो उनको मजबूर करे आगे आपके साथ आपके पीछे चलने की, ठीक है। ऐसा एग्जाम्पल कभी मत बनिएगा बच्चों, ऐसा एग्जाम्पल कभी मत बनिएगा कि लोग देख कर आपका मजाक उड़ाएं, ठीक है, आपका मजाक उड़ाएं, आपके घर वालों का मजाक उड़ाएं, आपका, आपको लोग जो आपके छोटे भाई बहन हैं वो उनको पढ़ने से रोका जाए कि वो क्या कर लिए, ये क्या कर लिए। तो प्लीज़ आपसे रिक्वेस्ट है, आप सीरियस होकर पढ़ाई करिए और एक ऐसा इंस्पिरेशन बनिए, एक ऐसा एग्जाम्पल बनिए, लोग आपको बार बार याद रखें और आप जैसा बनने की कोशिश करें, ठीक है, आपके जैसा बनने की कोशिश करें। तो चलिए, बीच बीच में मोटिवेशन हो गया, अब चलते हैं हम अपनी अपनी अगली क्लास, मतलब कि अपने अपनी टॉपिक के पास। क्या है, एक्सेप्टर आर्म की बात कर रहे हैं बच्चों। एक्सेप्टर आर्म किस वाले प्राइम पर है? तीसरे वाले प्राइम पर है, ये पांचवें वाले प्राइम पर है ना, पांचवें वाले प्राइम पर तो एक्सेप्टर आर्म कुछ नहीं है यहाँ पर, तीसरे वाले प्राइम पर एक्सेप्टर आर्म है, ठीक है। और इसी आर्म पर OH है बच्चों, यही पूछा गया था कि किस आर्म पर OH होता है, मतलब किस प्राइम पर, तो OH वाले, ठीक है, जिसको एक्सेप्टर आर्म, क्यों एक्सेप्टर आर्म कहा गया? क्योंकि बच्चों अमीनो एसिड यहीं आकर जुड़ता है, अमीनो एसिड यहीं आकर जुड़ता है। इसका दूसरा नाम ए ए आर्म भी पड़ा है, ए ए आर्म भी पड़ा है। ए ए का मतलब होता है अमीनो एसिड आर्म, ठीक है बच्चों। यहां पर OH समूह, OH समूह होता है और यहीं पर COOH का बॉन्ड बनता है यहीं पर, ठीक है, यहीं पर जो है OH जो है यहीं पर मतलब अमीनो एसिड को जोड़ लेता है। और एक क्वेश्चन यहां से पूछा गया कि थ्री प्राइम पर जो, आ, जो न्यूक्लियोटाइड है उसका आप नाम बताएंगे, तो बच्चों इधर से चल रहे हैं पढ़ते हुए तो सी सी ए, ठीक है, सी सी ए याद रखना है। यहां पर देख सकते हैं, फोकस रखिएगा आप लोग, थोड़ा से जूम करके देख सकते हैं, सी सी ए है, है ना, नीचे से पढ़ के जा रहे हैं सी सी ए, तो ये याद रखना है, ये कोड भी याद रखना है आप लोगों को, सी सी ए। अगर ऊपर से पढ़ते आएंगे तीसरे प्राइम की तरफ से तो ए सी सी है, और नीचे से पढ़ते हुए जाएंगे तो सी सी ए है। और मैक्सिमम हम जो है यही याद रखिए, मैक्सिमम बुक में सी सी ए ही लिखा है तो सी सी ए ही याद रखिएगा, ठीक है। अगर आपसे पर्सनली पूछ ले कि थ्री प्राइम से पढ़ते हुए आएंगे तो कौन सा कोडॉन सबसे पहले पड़ेगा, मतलब कौन सा न्यूक्लियोटाइड सबसे पड़ेगा, तो वो ए सी।
ए आ जाएगा, फिर सी आएगा, फिर सी आएगा। पांचवें साइड से पढ़ते हुए जाएंगे तो सी सी ए आएगा। समझ गए बच्चों? तो Topic यहीं तक, यहीं तक थी बच्चों। आज की क्लास यहीं पर हम समाप्त करेंगे, लेकिन उससे पहले एक बार फिर से रिवाइज करेंगे। अगर जो बच्चे अभी तक कमेंट बॉक्स में या फिर लाइव चैट में बात कर रहे थे, फिर से मेरी बात है, आप मेरी बातों को रिक्वेस्ट है आपसे कि आप बड़े ध्यान से सुनिए बच्चों। और हम एक Topic को समझा रहे हैं और ये बहुत इंपॉर्टेंट Topic है, और हम जो समझ रहे हैं ना उतना इंपॉर्टेंट शायद आपके दिमाग में नहीं आ रहा होगा कि सर पता नहीं क्या बार बार इंपॉर्टेंट बोलते रहते हैं और हर एक Topic को इंपॉर्टेंट बोलते हैं बच्चों। तो एक चीज़ याद रखिए कि हमें पता है कि पूरी एनसीईआरटी इंपॉर्टेंट है, पूरी एनसीईआरटी इंपॉर्टेंट है। अगर आप मेडिकल स्टूडेंट हैं, अगर आप नीट एग्जाम देने वाले हैं, तो आप मेरी बातों को बड़े ध्यान से समझ रहे होंगे, है ना, हम जो बता रहे हैं। और अगर आप केवल बोर्ड एग्जाम की प्रिपरेशन कर रहे हैं, केवल हाँ कि बोर्ड एग्जाम में पास हो जाना है, बस केवल इतना ही काफ़ी है, तो बच्चों आपके लिए शायद ये इंपॉर्टेंट ना हो, ठीक है। लेकिन आने वाले समय में हमने क्या बोला अभी अभी कि अपने अंदर वो एटीट्यूड पालिए, वो चीज़ बनिए आप कि लोग आप जैसे बनने की कोशिश करें, इंस्पिरेशन बनिए लोगों का, मजाक नहीं, ठीक है। मेरी बात ध्यान से सुन लीजिए, हमने क्या बोला, लोगों के लिए एग्जाम्पल बनिए, इंस्पिरेशन बनिए लोगों का, मजाक नहीं। चलिए स्टार्ट करते हैं फिर से, मतलब पूरे सारांश को दिल से मत लीजिएगा और दिल से भी ले लीजिएगा। दिल से मतलब कि ज़्यादा सैड मत हो जाइएगा और मेरी बातों को सुन के पढ़ाई पर पूरी फोकस रखिएगा। और एक दिन हम जरूर इसी Topic पर एक मोटिवेशनल वीडियो बनाएंगे। और जितने लोगों को मोटिवेशनल वीडियो चाहिए आप कमेंट बॉक्स में जरूर हमें बताएंगे, सर किस पढ़ाई को लेकर, किस Topic को लेकर आप एक मोटिवेशनल वीडियो बना दीजिए। थोड़ा सा लोगों का मन पढ़ने में अभी थोड़ा सा इधर उधर भटक गया, कैसे पढ़ें, तो उसके बारे में हम जरूर बताएंगे। लेकिन कमेंट में करिएगा और वीडियो को लाइक भी कर दीजिए, क्योंकि बड़ी मेहनत के साथ बनाते हैं आपके लिए, है ना। चलिए तो फिर से स्टार्ट करते हैं, ध्यान से देख लीजिए। आज की जो Topic पढ़ रहे हैं बच्चों वो है, उसका नाम तीन है, अंतरण RNA जिसको इंग्लिश में Adapter RNA कहते हैं, दूसरा नाम है t RNA, इसका पूरा नाम है ट्रांसफर RNA, और तीसरा नाम है क्या, घुलनशील RNA जिसको इंग्लिश में Soluble RNA कहते हैं। कारण क्या है इसका, तीनों का नाम हमने बताया। अंतरण RNA इसलिए कहते हैं क्योंकि ये अपने साथ अमीनो एसिड को जोड़ने का काम करता है। ट्रांसफर इसलिए कहते हैं क्योंकि एक स्थान से दूसरे स्थान तक ले जाता है। और Soluble RNA यानी कि यस RNA इसलिए कहा जाता है क्योंकि ये बहुत ही छोटा RNA है, तीन RNA में सबसे छोटा RNA है। इसकी संरचना देने वाले साइंटिस्ट कौन थे बच्चों? रॉबर्ट होले, निरेनबर्ग, या मतलब हरगोविंद खुराना ने टू डी स्ट्रक्चर दिया। और वो टू डी स्ट्रक्चर कौन था, याद रख लीजिए, क्या नाम है उसका, क्लोवर लीफ, है ना, घास, तिपतिया घास होता है, जिसका फिगर हमने यहाँ पर बना लिया। ये ये तीनों साइंटिस्टों ने इसके संरचना को प्रस्तुत किए थे। और ये उल्टे यल आकार का होता है। किस आकार का? उल्टे यल आकार का, है ना। आज के साइंटिस्ट ये कहते हैं कि ये उल्टे यल आकार का है। इन तीनों साइंटिस्टों ने कहा था कि ये घास के तिपतिया आकार का है, ठीक है।
और उसके बाद जो है इसके बारे में हम समझें, लेकिन उससे पहले हमने यहाँ पर कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट मेंशन किया हमने कि साइटोप्लाज्म में पाया जाता है और सबसे छोटा RNA होता है और t RNA का जो अणुभार होता है वो पच्चीस हज़ार से तीस हज़ार डाल्टन होता है और ये कुल RNA का पंद्रह से अट्ठारह परसेंट भाग मतलब इसका अकेले का होता है। आरआरएनए की बात करें तो आरआरएनए आरआरएनए जो है पूरे तीनों RNA में सबसे ज़्यादा पाया जाने वाला RNA मतलब पचहत्तर से अस्सी परसेंट RNA मतलब आरआरएनए होता है, इसको राइबोसोमल RNA कहते हैं। एमआरएनए की बात करें तो सबसे कम RNA होता है, मतलब सबसे कम मतलब पाँच परसेंट होता है, तीनों RNA में सबसे कम होता है एमआरएनए। लेकिन अगर सबसे ज़्यादा सबसे लंबा RNA यानी सबसे बड़ा RNA की बात करेंगे तो एमआरएनए ही सबसे बड़ा RNA है। सबसे छोटा कौन सा है? सबसे छोटा है बच्चों कौन सा? t RNA. सबसे छोटा टी है, सबसे बड़ा एम है। अणुभार के हिसाब से सबसे छोटा टी और सबसे बड़ा एम है। लेकिन अगर हम बताएं कि परसेंटेज के हिसाब से तीनों RNA में सबसे ज़्यादा कौन है तो सबसे ज़्यादा है आरआरएनए और सबसे कम कौन है? एमआरएनए है बच्चों। ठीक है, तो ये पॉइंट इंपॉर्टेंट था। अब आ गए थे हम स्ट्रक्चर के ऊपर। स्ट्रक्चर में हमने क्या पढ़ा कि जो t RNA होता है वो सिंगल स्टैंडर्ड होता है, लेकिन ये साइटोप्लाज्म में घुमा होता है, जिसके कारण से इसके बीच में बॉन्ड बन जाता है और ये डबल स्टैंडर्ड दिखाई देने लगता है, मतलब द्वितीयक संरचना हो जाती है, मतलब दो स्टैंड इसमें दिखने के लिए, जैसे कि यहाँ पर देख सकते हैं। और इसके बीच में हम बॉन्ड नहीं बनाए बच्चों, आप समझ सकते हैं कि ज़्यादा मतलब इसमें वो हो जाता गोजा का जी, इसलिए हम नहीं बनाए, है ना। तो इस तरीके से आप बॉन्ड समझ सकते हैं। इसके बीच में इस तरीके से अगर सी जी होगा तो ट्रिपल बॉन्ड होगा, ए यू होगा तो डबल बॉन्ड होगा, है ना। तो ये कर सकते हैं आप लोग। तो जब ये घूमता है बच्चों t RNA तो इसमें लूप बन जाते हैं, तो चार लूप बनते हैं, ठीक है, क्लोवर लीफ मॉडल में। तो जो पांचवें पांचवें आर्म के साइड जो लूप बनता है उस लूप को डी एच यू लूप बोलते हैं, यानी कि इसको बोलते हैं डाई हाइड्रोयूरेडिन लूप, पूरा नाम है इसका डी एच यू का। और इसका काम है कि यह अमाइनो एसिड, मतलब एक एंजाइम है amino amino acyl synthetase enzyme को अपने साथ जोड़ता है और यही एंजाइम अमीनो एसिड को जोड़ने में मदद करता है। ये अमीनो एसिड कहाँ जुड़ता है? तीसरे वाले प्राइम पर, है ना। तो यही अमाइनो एसिड सिंथेटेज एंजाइम यहाँ जुड़ जाता है और जुड़ने के बाद इस वाले आर्म से किस किसको मदद करता है जोड़ने के लिए? अमीनो एसिड को जोड़ने में मदद करता है। उसके बाद नीचे के साइड हमने एक लूप बताया क्या, एंटी कोडॉन लूप, जो कि एमआरएनए से जुड़ता है, नहीं एमआरएनए के कोड को पढ़ता है। उसके बाद वेरिएबल लूप की बात करें तो वेरिएबल लूप का कोई काम नहीं होता है ना, ये व्यर्थ होता है, सबसे छोटा लूप भी होता है यहाँ पर। और उसके बाद जो तीसरे प्राइम की तरफ जो लूप होता है, घूमकर जो लूप बनता है उसको टी साइसो लूप बोलते हैं, ठीक है। और ये राइबोसोम से जुड़ने का काम करता है बच्चों, किससे? राइबोसोम से जुड़ने का।
उसके बाद सबसे ऊपर तीसरे प्राइम पर, तीसरे प्राइम वाले जो आर्म को क्या बोला जाता है, एक्सेप्टर आर्म बोला जाता है, यानी कि ये अमीनो एसिड को अपने साथ जोड़ता है, इसलिए इसका नाम एक्सेप्टर आर्म है। और इसी एक्सेप्टर आर्म पर एक हाइड्रोक्सिल समूह पाया जाता है, ये इंपॉर्टेंट है, ये कई बार एग्जाम में पूछा गया है, हाइड्रोक्सिल समूह कहां पर पाया जाता है, तो तीसरे वाले प्राइम पर होता है। और एक्सेप्टर आर्म पर जो कोड होते हैं बच्चों, वो कोड का नाम याद रख लीजिएगा, उल्टे इधर से पढ़ के जाएंगे सी सी ए, अगर ऊपर से पढ़ते हुए आएंगे तो ए सी सी है, लेकिन नीचे से पढ़ते हुए मैक्सिमम टाइप जाना होता है, तो इसलिए सी सी ए याद रखिएगा। और इस आर्म को ए ए आर्म भी बोलते हैं, क्योंकि ए मतलब होता है अमाइनो और दूसरे ए का मतलब होता है एसिड, यानी अमाइनो एसिड जोड़ने वाला आर्म। ठीक है बच्चों, तो पूरे सारांश में हमने फिर से एक बार बहुत अच्छे तरीके से एक एक टॉपिक को हमने फिर से समझाया, यानी दो बार समझाया बच्चों। तो आज की क्लास यहीं पर समाप्त करेंगे। और हाँ, क्लास कैसी लगी कोई बताता नहीं है, अगर आपको समझ में नहीं आ रहा है बच्चों ना, तो बताइए कमेंट बॉक्स में, हम सुधार करेंगे। और कहाँ प्रॉब्लम आपको लगती है उसको बताइए प्लीज। अगर आप नहीं बताएंगे तो फिर हम कैसे जानेंगे कि कमी हमारे अंदर है। मेरी बात ध्यान से समझ रहे हैं ना सभी लोग, मेरी बात सुनिएगा, जो कि सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट है। कोई बताता नहीं कि क्लास कैसी लग रही है आप लोगों को, और झूठ भी नहीं बोलना है। जैसे ये नहीं कि सर पढ़ा रहे हैं तो उनको ये बोल दे कि सर आप अच्छा नहीं पढ़ाते हैं, मुझको बुरा नहीं लगेगा। अगर आपको लग रहा है कि सर अच्छा नहीं पढ़ाते हैं तो जरूर कमेंट बॉक्स में लिखिए, और अच्छा नहीं पढ़ाते तो रीजन भी दीजिएगा बच्चों कि क्या कारण है, कहां पर हमारे में कमी है, उसको हम इंप्रूव करेंगे, ताकि अगली बैच जो हमारी पिछली बैच जो आप लोग जाएंगे जब, तो एक बैच और आएगी और उस बैच को जब हम पढ़ाएंगे तो कम से कम उस कमी को, या अब से जो आगे वीडियो बनाएंगे उस कमी को सुधारने की पूरी कोशिश करेंगे बच्चों। तो प्लीज अपना जो भी ओपिनियन है आप कमेंट बॉक्स में जरूर दीजिए कि आपको टॉपिक अच्छे से समझ में आती है या नहीं आती है, पढ़ाने का तरीका मेरा और चेंज करना चाहिए, और अगर इसमें क्या इंप्रूव करना चाहिए हमको, या हम ज़्यादा तेज बोलते हैं, ज़्यादा स्लो कर लें इसको, या क्या प्रॉब्लम आपको लगता है मेरे वीडियो में, आप ज़रूर कमेंट करके बताएंगे हमको, है ना। और हाँ, अगर आपको पर्सनली हमको मैसेज करना है, जैसे किसी को कोई समस्या है पर्सनली, तो ऐसा नहीं कि अभी नंबर देने हैं हमको, है ना। आप जब पास हो जाइएगा बोर्ड एग्जाम, तब आपको हम नंबर भी देंगे और आपका आपका इंटरव्यू लेने आएंगे हम, अगर बहुत अच्छे नंबर से पास आउट होते हैं तब। ऐसा नहीं कि सात सिक्सटी परसेंट सेवेंटी परसेंट, है ना, तो अच्छा लगेगा, आप सभी लोग पास हो जाइए, लेकिन अच्छे नंबर से पास होंगे तो अच्छा लगता है ना इंटरव्यू लेने में। तो हम आएंगे, आप पर्सनली आपके पास आपका इंटरव्यू लेंगे और यहाँ अपलोड करेंगे। अब समझ लीजिए कि कौन स्टूडेंट, कौन सा स्टूडेंट ऐसा चाहता कि हमें आ, मतलब अपना इंटरव्यू देना है, तो आज से पढ़ाई करने मतलब पूरे दिल के साथ, शिद्दत के साथ लग जाइए और पढ़ते रहिए। और हाँ, जो बताना था वो ये कि अगर आप पर्सनली कोई आपको प्रॉब्लम है तो आप आप जाएंगे, मतलब चैनल पर जाएंगे तो कम्युनिटी टैब के बाद वहाँ पर आप देखेंगे कि ईमेल दिया गया है, ईमेल नंबर है, वहाँ पर ईमेल है और वहाँ पर हम, आप हमको ईमेल भी कर सकते हैं और हम ईमेल जाकर ज़रूर पढ़ेंगे, कोशिश करेंगे, है ना। मैक्सिमम टाइम तो बिजी ही रहते हैं, लेकिन कोशिश करेंगे हम आपके ईमेल को पढ़ के आपको जवाब दें, ठीक है बच्चों। तो क्लास यहीं पर हम समाप्त करते हैं। आज बहुत सारी बातें हो गई हैं ना, चलिए क्षमा करिएगा। Thank you so much, thanks for watching all of you बच्चों।